हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है Vicky Bamaniya.
Hello students, myself Shubham Pathak, मैं आपका केमिस्ट्री फाउंडेशन एक्सपर्ट।
अ, दोस्तों, जैसे कि आप जानते हो कि हमने गुजराती मीडियम के लिए एक सीरीज स्टार्ट की है, वैसी सेम सीरीज हम English Medium के बच्चों के लिए भी साइमल्टेनियसली इस साल हम देने वाले हैं। मतलब पहले हमारे पास एक स्टूडियो था, अभी दो स्टूडियो है, तो English Medium के बच्चों को भी सेम कंटेंट इस साल मिलेगा और लाइव भी सारे काफी सारे लेक्चर्स मिलेंगे।
बिल्कुल सर, अब ये दो स्टूडियो हो गए।
तो आज हम, अ, Std 10 में, अ, Science के अंदर Chapter 1 जो है, अ, chemical reactions and equations, उसके बारे में डिस्कशन करेंगे।
बिल्कुल sir. Chemical reactions and equations
पार्ट 1 पार्ट 2 में पूरा सीरीज चलेगा, वो आगे स्टेप बाय स्टेप आपको बताते हैं। लेकिन सबसे पहले इस बार इस चैनल का जो स्लोगन है, काफी सारे बच्चे बोल भी रहे हैं, तो हमें एक बार वो दोहराना है कि अब की बार 99 पार।
99 पार।
तो अब शुरू करते हैं हम कि उसका जो पार्ट 1 है सर, उसमें हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस देखेंगे, जिसमें MCQ, filling the blanks, true false, uh, one word and match the column आएगा।
बिल्कुल सर। हम्म, या
और बोर्ड के पर्सपेक्टिव से देखने जाए तो ये जो, अ, चैप्टर है, हाँ ये चैप्टर 5 मार्क्स का चैप्टर है, और अगर, अ, जनरल ऑप्शंस के साथ भी देखोगे ना तो भी, अ, ये 5 मार्क्स का ही है, है ना।
तो फाइव मार्क्स, फाइव मार्क्स का चैप्टर है, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। डन डन सर,
तो उसमें से 2 मार्क्स का एक क्वेश्चन या फिर 3 मार्क्स का एक क्वेश्चन और 2 ऑब्जेक्टिव आ सकता है।
बिल्कुल आ सकता है।
तो शुरू करते हैं।
स्टेप बाय स्टेप हम सारी चीजें कंसिडर करेंगे। जो पार्ट 1 रहेगा हमारा, हाँ
और सर एक चीज है कि भाई जो क्वेश्चन आ रहा है उसमें आपको बच्चों को कॉन्सेप्ट भी बताना है,
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। और आप लोगों को भी एक्टिवली अगर पता हो, क्योंकि आई सपोज हर स्कूल में Chapter 1 ओवर हो गया होगा, तो आप चैट्स में उस चीज़ को रिस्पॉन्स भी देते रहिएगा, क्योंकि आपका रिस्पॉन्स भी बहुत मैटर करेगा।
और, और रिस्पॉन्स का एक रूल बनाया हमने कि जिस कलर का ये बी सी डी होगा उसी कलर का हार्ट आपके नंबर के साथ भेजना है, है ना, ताकि एक अलग सा यूनिक सा वे आपको लगे।
बिल्कुल बिल्कुल, यूनिक सा लगे। बिल्कुल सर।
तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एमसीक्यू है, आपको भी ट्राई करना है। तो स्टार्ट करते हैं सर।
हाँ,
पहला है, which of the statements about the reaction below are incorrect.
तो पहले तो आप सबसे पहले एक काम करना, जो करेक्ट इनकरेक्ट रहेगा उसको मार्क कर लेना, क्योंकि कई कई बार हम एग्जाम में इतनी जल्दी में रहते हैं ना कि करेक्ट और इनकरेक्ट ऑप्शन को ही नहीं पहचान पाते। ठीक है, तो जैसे आप रिएक्शन देख सकते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे रेडॉक्स रिएक्शन रिप्रेजेंट करी हुई है। तो रिडक्शन के प्रोसेस में हमें पता है कि रिडक्शन मीन्स व्हाट, तो रिडक्शन का मीन्स होता है removal of, removal of oxygen and, और मैं क्या बोल सकता हूँ, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन। सिमिलरली अगर मैं ऑक्सीडेशन की बात करूंगा तो ऑक्सीडेशन का मतलब होता है कि मैं किसी भी मॉलिक्यूल में ऑक्सीजन ऐड कर रहा हूं या उसमें से क्या रिमूव कर रहा हूं बेटा, रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन। जब दोनों रिएक्शन साथ में होती है तो उसी टाइप की रिएक्शन को हम रेडॉक्स रिएक्शन बोलते हैं बेटा। क्या बोलते हैं?
Redox.
रेडॉक्स रिएक्शन। ठीक है, रेड ऑक्स, ठीक है, लाल उमड़ी, ठीक है, ऑक्स, ठीक है।
हम्म।
अब देखते हैं लेड ऑक्साइड जो है रिएक्टेंट साइड से हम लोग इसको कंपेयर करते हैं कि रिएक्टेंट साइड में जो लेड ऑक्साइड है वो प्रोडक्ट साइड में जब जा रहा है तो पीबी बन रहा है, यानी हाँ जा रहा है, ऑक्सीजन जा रहा है, यानी वो कौन सा हुआ, रिडक्शन।
ऑक्सीजन उसका जा रहा है।
तो रिडक्शन किसका हो रहा है, तो पूरे मॉलिक्यूल को हम पढ़ेंगे, that is PbO, lead oxide का रिडक्शन हो रहा है, ठीक है। तो lead oxide is getting reduced, ये सही है बट गलत है। गलत क्यों है?
नहीं ये सही है, लेकिन हमें तो इनकरेक्ट बताना है।
हाँ बट गलत है क्योंकि हमें इनकरेक्ट आंसर बताना, ठीक है। नेक्स्ट कार्बन के रिस्पेक्ट में देखते हैं, तो कार्बन जो है कार्बन डाइऑक्साइड में जा रहा है, कार्बन के पास कोई नहीं था, उसके साथ ऑक्सीजन जुड़ गया है, यानी उसका क्या हो रहा है बेटा, ऑक्सीडेशन।
ऑक्सीडाइज, ऑक्सीडेशन।
क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन। तो चेक करते हैं, तो लेड, हाँ बिल्कुल सर, सी और डी सही है, तो बचे कौन जो गलत है, ए और बी।
सी और डी सही है,
ले फिर भी चेक कर लेते सर, सही बोल रहे हैं।
नहीं फिर भी चेक कर लेते
लेड इज गेटिंग रिड्यूस्ड, गलत बात है, lead oxide is getting reduced. Second, carbon dioxide is getting oxidise, नहीं sir, carbon dioxide is not getting reduced, carbon is getting oxidised, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, राइट आंसर, ये राइट है बट इनकरेक्ट, हाँ इनकरेक्ट है तो इसीलिए बी आएगा, तो option is the right answer.
हैं। राइट पूछा होता तो सी एंड डी आता, लेकिन इनकरेक्ट पूछा है तो ए एंड बी आएगा। तो A is the right answer. और काफी सारे बच्चे ब्लू कलर का हार्ट भेज रहे हैं, मतलब आप सही ट्रैक पे हो भैया।
भेज रहा है, बिल्कुल बिल्कुल
चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट है F E two O three plus two L gives A L two O three plus two F E.
F E. तो आप क्लियरली देख सकते हैं ये एक डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का एग्जाम्पल है, ठीक है।
हम्म,
जो मोर रिएक्टिव एलिमेंट रहता है, तो हमें रिएक्टिविटी सीरीज चैप्टर थर्ड के अकॉर्डिंग NCERT की पता होनी चाहिए, जो पोटेशियम से चालू होती है, potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, lead, ठीक है। फिर एक नॉन मेटल हाइड्रोजन आ जाता है, फिर कॉपर आ जाता है। तो जो डाउन द ग्रुप हम जा रहे होते हैं तो रिएक्टिविटी डिक्रीज कर रही होती है, तो लेस रिएक्टिव मेटल को मोर रिएक्टिव मेटल जो रहता है वो हमेशा उसके सॉल्ट सॉल्यूशन में से डिस्प्लेस कर सकता है, ठीक है। तो जैसे इस केस में एल्यूमिनियम की रिएक्टिविटी जो है वो आयरन से ज़्यादा रहती है, ठीक है। जैसे मैं इसका एक एग्जांपल देता हूँ सर, अगर आप ये मार्कर पकड़ रहे हैं, हम दोनों के पास सेम मार्कर दोनों के हाथ में, बट अगर सर ज़्यादा फोर्स लगाएंगे तो मार्कर उनकी तरफ जाएगा और मैं लगाऊंगा तो मेरे हाथ में आ जाएगा। तो जो ज़्यादा रिएक्टिव होगा वो अगले वाले को उसके सॉल्ट में से डिस्प्लेस कर देगा।
मतलब जिसके पास पोटेंशियल है ना, मतलब आपके स्कूल में भी ऐसा ही होता है कि भाई कोई स्टार सा बंदा है जिसके पास पावर ज्यादा है और वो आके किसी की जगह पे बैठ गया, अब उठा के दिखाओ, और वो बंदे को अगर किसी बेंच पे बैठना है और उस, जो बंदा वहां पे बैठा है वो वीक है, तो ये चल हट, और वो वहां पे बैठेगा, उसी को डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं ना, है ना।
हाँ आपके जैसे है, बिल्कुल सर, हाँ बिल्कुल सर, चल बिल्कुल सर, डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं, बिल्कुल सर, डिस्प्लेसमेंट,
विस, इसको गुजराती में बोलते हैं हम विस्थापन, उसकी जगह पे वो आ गया, है ना।
हाँ वो आ गया, बिल्कुल सर।
और कभी कभी
वो दूसरा भी एक एग्जाम्पल है सर, आप बोलो तो शेयर करो सर।
हाँ कर दो,
जैसे मान लो कि हम दोनों पार्टी में गए, हम दोनों बॉयज है सर, ठीक है <laughs> ठीक है, तो द बॉयज वाला सिनेरियो है हमारा।
हम्म हम्म आई आई आ <laughs>
अब हम पार्टी में गए और हमें कोई सुंदर कन्या देखने को मिली सर, तो आपको क्या लगता है हम पूरे टाइम पार्टी में साथ में रहेंगे? रहेंगे सर, डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा, ठीक है, तो चौका लगा देगा, <laughs> बिल्कुल बिल्कुल सर।
डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा, हो जाएगा, जिसका मौका लगा वो चौका लगाने चला जाएगा। <laughs> चलो तो यहाँ पे क्या आंसर आएगा?
तो the sir this is an example of displacement reaction, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे डिस्प्लेसमेंट, ओके।
Reaction is a displacement reaction, that is D option.
Reaction. D is the right answer.
Reaction is displacement reaction, थोड़ा लंबा बात।
What happens when the dilute hydrochloric acid is added into the iron fillings? Tick the correct answer. Sir आप थोड़े इस साइड रहोगे वरना फ्रेम से चले जाओगे।
हाँ बिल्कुल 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 सर। तो बेसिक रिएक्शन है, हमें पता है कि जो आयरन रहता है वो मेटल है, तो मेटल जब रहता है वो hydrochloric acid that is HCl के साथ रिएक्शन करता है। तो मेटल्स जब भी एसिड के साथ रिएक्शन करते हैं तो एक प्रोडक्ट बना रहे होते हैं जिसका नाम रहता है सॉल्ट, और दूसरा प्रोडक्ट जो रहता है वो हाइड्रोजन गैस इवॉल्व कर रहा होता है। हाइड्रो-, हाइड्रोजन गैस की एक प्रॉपर्टी होती है, जब भी आप उसको मैचस्टिक के पास लाओगे ना तो पॉपिंग साउंड से बर्न होता है। जो दिवाली में पॉपअप फोड़ते हैं ना सर, एकदम उसी तरीके से फूटती है वो गैस, सही है कि नहीं?
हाँ,
हाँ, पट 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 एक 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 करके फूटती है। तो जो सॉल्ट बनेगा वो F E C L two बनेगा, आयरन क्लोराइड बनेगा, और जो दूसरा प्रोडक्ट रहेगा वो हाइड्रोजन गैस रहेगी। ठीक है सर, तो रिएक्शन तो होगी, और कौन सी कौन सी गैसेस निकल रही होगी? Hydrogen gas and iron chloride are produced. ठीक है, according to the above reaction, that is A is the right answer. Okay,
done done and done. Next है magnesium ribbon burns which which color flame in the presence of air.
बिल्कुल सिंपल सी बात है सर, मैग्नीशियम के जो बहुत ब्राइट ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जब भी रिएक्शन होता है तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बना रहा होता है, और ये जो मैग्नीशियम ऑक्साइड रहता है वो ब्राइट व्हाइट फ्लेम की तरह बर्न कर रहा होता है। स्कूल्स में, कई स्कूलों में सर इसका बेसिक एक्सपेरिमेंट भी सिखाया जाता है। So it burns with a bright white flame. ठीक है sir, Flame
Bright white flame. Okay, और अगर आप ये लेक्चर्स देख रहे हो, अगर आप कोई टीचर हो या फिर पेरेंट्स हो और आप देख रहे हो, तो हम ये जो सीरीज स्टार्ट किया है ना, उसके अंदर कभी भी आपको कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं मिलेगा, ना हमारे पेपर सेट की, ना कोई कोर्सेज की।
नहीं मिलेगा, बिल्कुल नहीं मिलेगा, किसी भी चीज़ के नहीं।
हमने ये, ये जो सीरीज है उसी लिए स्टार्ट की कि ज-, काफ़ी सारे स्कूल्स में अभी स्मार्ट बोर्ड लग गया है, तो वहाँ पे बच्चे को रिवीजन के तौर पर ये वीडियो लेक्चर दिखाया जाए।
बिल्कुल सर,
और ये जो इंटरेक्शन है ना, ऐसा इंटरेक्शन वो आपको गुजरात में कहीं नहीं मिलेगा। एक बाजू में एक एक्सपर्ट खड़ा है और मेरे जैसा एक बंदा खड़ा है जो क्वेश्चंस पूछ रहा है, है ना, वो, वो स्टूडेंट्स का साइड ले रहा है और ये कलरफुल पूरा प्रेजेंटेशन हो रहा है।
बिल्कुल सर। अरे सर, सर भी बहुत एक्सपर्ट ही है। हाँ सर, हमें एक्सपर्ट बोल रहे हैं सर। बिल्कुल सर,
तो एक हेल्दी डिस्कशन भी हो सकता है और बढ़िया से आप अपने स्कूल वगैरह में बिंदास दिखा सकते हो। ऐसा नहीं होगा कि भाई The Diwalipura Youth आएगा, उनका वीडियो चलाएंगे, उनका मार्केटिंग करके चले जाएंगे, नहीं।
नहीं नहीं बिल्कुल। दूसरा सर, अ, मतलब अभी जो टेंथ बोर्ड का रिजल्ट गया था, मैंने कुछ टेंथ वाले जो बच्चे थे, जो टॉपर्स बच्चे थे हमारे इंस्टीट्यूट के, मैंने उनसे बात करी थी, तो उन्होंने बच्चों एक प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस किया था कि sir problem in the sense, उन्होंने अपनी एक स्टोरी बताई थी कि कैसे हम लोग कॉन्स्टेंटली उस चीज़ को रिकैप कर पा रहे थे।
हाँ,
उनके मार्क्स, अ, फाइव फिफ्टी फाइव थे आउट ऑफ सिक्स हंड्रेड, मतलब ए वन तो था ही, अच्छा वाला ए वन था।
हम्म,
मैं ये नहीं बोल रहा फाइव सेवेंटी फाइव थे, फाइव एट्टी थे, फाइव नाइन्टी थे, फाइव फिफ्टी फाइव एक हैंडसम नंबर था। ठीक है, तो उन्होंने ये चीज़ हमसे शेयर करी कि सर कॉन्स्टेंटली हम जब क्लास में पढ़ रहे होते हैं ना तो हमें सब कुछ समझ आ रहा होता है, बट जैसे एक हफ्ता गया, दस दिन गया, पंद्रह दिन गया, एक महीने बाद गया, डेढ़ महीना गया ना, उसके बाद जब वो सेम चैप्टर पढ़ने आते हैं ना तो हमें कुछ याद ही नहीं रहता।
सो, मैंने उनको बोला तो आप इस काउंटर को कैसे टैकल करते थे, ये प्रॉब्लम को कैसे? तो सर मैं वापस से सारे NCERT के पेजेस को टर्न करके देखूं और उसमें जो टाइम वेस्ट हो, और कई कई क्या बच्चों में पेशेंस भी नहीं रहता, तो उन्होंने मुझे ये बोला कि सर हम ये करते थे कि हम नोट्स बनाते थे वन वन वर्ड के, यानी जो हम एमसीक्यू के फॉर्मेट में आपको दे रहे हैं वो लोग वो नोट्स के फॉर्म में रखते थे, और उसी चीज़ को एक महीने बाद, डेढ़ महीने बाद कभी भी बैठे हुए सर एक घंटा आधे घंटे बैठ के रिवाइज कर लेते थे। तो क्या होता था कि कॉन्स्टेंटली उनके माइंड में वो कॉन्सेप्ट्स लंबे टाइम तक रहते थे। बेटा सेम आप खुद भी ये चीज़ फील कर सकते होगे, टीचर जिस दिन पढ़ा रहा होगा ना उस दिन तो टॉपर और आपका क्लास में रिस्पॉन्स सेम ही आ रहा होगा,
आपको भी आंसर याद ही होगा।
उसको भी आंसर याद होगा, बट जो डिफरेंस बनता है ना वो महीने डेढ़ महीने बाद बनता
सब टीचर को याद नहीं रहता एक महीने बाद।
है। <laughs> वो, वो, वो होता है, होता है, होता है।
<laughs> कभी कभी ऐसा मैंने मैं रियलिटी की बात करता हूँ भाई, वो वो बोलेगा बोले हाँ अभी दसवां चैप्टर चल रहा है भाई, दसवां का पूछ, तो पहले वाला ऐसा होता है भाई, क्योंकि वो भी ह्यूमन बीइंग ही है ना।
हाँ नहीं वो, वो रिवीजन करना बहुत जरूरी होता है। नहीं नहीं बिल्कुल सही बोले सर, होता है, होता है।
तो आप दिखा सकते हो कहीं पे भी। अभी फिफ्थ क्वेश्चन पे जाएंगे, बहुत सी हमें आगे बहुत सी गाइडेंस मैं आपको देने वाला हूँ।
हाँ
What is the chemical formula of marble?
Sir, marble का जो केमिकल फार्मूला रहता है उसका जो फार्मूला, मतलब ये तो मार्बल उसका कॉमन नेम है, जो उसका प्रॉपर नेम रहता है केमिकल नेम है कैल्शियम कार्बोनेट रहता है। और ये कैल्शियम कार्बोनेट है ना अलग अलग फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, इसको लाइमस्टोन भी बोलते हैं, मतलब लाइमस्टोन भी के फॉर्म में भी एग्जिस्ट करता है, चॉक के फॉर्म में भी करता है और मार्बल के भी फॉर्म में कर सकता है। तो ये तीनों नाम अगर आपको दिख जाए, that is marble, chalk and limestone, तो आप समझ जाना कि वो किसकी बात कर रहा है, calcium carbonate, that is C A C O three.
Okay, next है which type of process is a respiration?
तो respiration is basically an exothermic process. Exothermic process कौन सी प्रोसेस होते हैं जिसमें से हीट रिलीज हो रही होती है। बिल्कुल sir, heat is getting release. वो सर आपको डेमोन्स्ट्रेट करके बता रहे हैं कि ऐसा आप कैसे, हाँ आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है सर।
ना अंदर से आ रहा है हीटिंग जैसा कुछ।
आप कंटिन्यूसली रेस्पायर कर रहे होते हैं, आप अपने नोज के पास अपना हैंड रख के देखिए आपको गर्म हवा फील हो रही है। तो गर्म हवा क्यों फील हो रही है? क्योंकि हीट उसमें से निकल रही है, हमारी बॉडी में से heat is getting release outside, that for it is an exothermic process.
दूसरा वो सोडियम को डालो पानी में,
तो वो तो धमाका करेगा सर।
वो भी एनर्जी रिलीज करता है।
हाँ वो भी हाईली एक्सोथर्मिक रहता है, ठीक है।
हाँ, burning of a coal is a which type of process?
देखो बर्निंग ऑफ अ कोल एक, एक NCERT में लाइन भी दे रखी है और रिएक्शन भी दे रखी है। सो आपको रिएक्शन भी पता होना चाहिए। कोल इज कार्बन सॉलिड जिसकी रिएक्शन O2 के साथ करा रहा हूँ, अगर O2 एक्सेस अमाउंट में प्रेजेंट रहता है तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस हो रही होती है, ठीक है। तो अगर आप देख सकते हैं, सिंपल सी बात है सर, दो रिएक्टेंट पहले जो जुदा जुदा थे अब वो साथ में आए और एक प्रोडक्ट बना दिए। तो this type of example, this type of reaction is known as combination reaction. सही है सर?
तो एक जोड़ी बन गई अच्छी वाली, और वो फेमस भी हो गई कि कार्बन डाइऑक्साइड के नाम से।
हाँ बिल्कुल अच्छी वाली, फेमस भी हो गए कार्बन डाइऑक्साइड का नाम। ऐसे ही पढ़ाते हैं सर, इंटरेस्टिंगली भी ऐसे ही पढ़ाते हैं।
नेक्स्ट है, हाँ आगे वो आएगी भाई, अपने तो डायलॉग भी आते हैं, वो सर नहीं बोल सकते, हम तो बोल सकते हैं।
हाँ दो नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं, हम भी बोल सकते हैं सर। <laughs> आगे
C A C O three, C O plus C O two, which kind of reaction? नहीं, उनके स्कूल के सर नहीं बोल सकता सर।
हाँ ओके ओके दैट मैं समझ गया सर।
तो कैल्शियम कार्बोनेट जो है वो हीट कर रहे हैं, ठीक है। NCERT में हमें बताया कि जब आपको सिंगल रिएक्टेंट, ये आप देख सकते हैं एरो के इस तरफ जो लेफ्ट हैंड साइड रहता है इट रिप्रेजेंट रिएक्टेंट, और आरएचएस साइड जो रहता है प्रोडक्ट्स रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। तो आप रिएक्टेंट्स को अगर मैं किसी भी एनर्जी के फॉर्म में अगर हीट करके ब्रेक कर रहा होता हूँ टू या मोर देन टू प्रोडक्ट्स में, तो उस रिएक्शन का नाम रहता है डिकम्पोजिशन। अब आप बोलोगे सर डिकम्पोजिशन अकेला तो नहीं दिख रहा है, यहाँ पे थर्मल भी लिखा हुआ है, तो बिल्कुल सही बेटा, जब भी आप हीट एनर्जी यूज कर रहे होते हो तो उस टाइप के जो डिकम्पोजिशन रहता है उसको थर्मल डिकम्पोजिशन बोलते हैं। That is option C is the right answer. तीन तरीके के डिकम्पोजिशन होते हैं, थर्मल, इलेक्ट्रोलाइटिक और फोटोलाइटिक, ठीक है।
Okay, A reaction of a zinc with the sulfuric acid gives a zinc sulfate and hydrogen, which, uh, which is the balance equation for this chemical change.
तो जिंक जो रहता है वो सॉलिड स्टेट में एग्जिस्ट करता है, तो कोई भी मेटल्स रहते हैं उसको Zn मेटल्स को आप यूजुअली सॉलिड में एक्सप्रेस कर सकते हो। सल्फ्यूरिक एसिड मतलब एच टू एस ओ फोर के साथ रिएक्शन करना होता है, तो आपको पता होना चाहिए मेटल, अभी हमने डिस्कस करा मेटल और एसिड रिएक्ट करते हैं तो सॉल्ट बना रहे होते हैं, और कौन सी गैस रिलीज कर रहे होते हैं, हाइड्रोजन गैस। तो पहले तो आप पहली फुर्सत में hydrogen gas as a product वहां लिख ही दो। अब आपको जिंक और एसओ फोर को कंबाइन करना है क्योंकि हाइड्रोजन तो निकल गया। अब कंबाइन करने का तरीका क्या होता है, आपको बचपन का प्यार तो नहीं पर पाप या, जरूर याद होना चाहिए नाइन्थ का कि Zn पे प्लस टू चार्ज होता है और सल्फेट पे माइनस टू चार्ज होता है। तो जब आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहे हो, माइनस के साथ नहीं मल्टीप्लाई करना है, वो टू टू को करना है और टू को काट देना है, सेम नंबर रहता है, तो जिंक सल्फेट बन जाता है। और ये हाँ, और ये कौन से स्टेट में रहता है, एक्वस स्टेट।
ZnSO4 aqueous.
अगर आप ध्यान से देखो तो रिएक्शन ऑलरेडी बैलेंस है, कुछ करने की जरूरत ही नहीं है सर। दो हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, एक जिंक, एक जिंक, और SO4 पूरा एक यूनिट है, वो भी एक पूरा बैलेंस्ड है, तो ऑलरेडी रिएक्शन बैलेंस है, लिख के छोड़ देना था, आंसर आ जाता है। That is A is the right answer, ठीक है। ये SO4 थोड़ा सा छोटू सा नीचे रहेगा। Done, okay
Okay, done. Which type of reaction are useful in a blank and black and white photography?
Sir. ये NCERT, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन हमने पिक करा था। ये NCERT की लाइन है कि कौन सी रिएक्शन हम लोग ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में यूज करते हैं। तो मैंने जो ऐसे आपको दो क्वेश्चन पहले बताया कि तीन तरीके के डिकम्पोजिशन होते हैं, थर्मल, फोटोलाइटिक और इलेक्ट्रोलाइटिक। तो फोटोलाइटिक वाले में जब हम लाइट की यूज करके डिकम्पोजिशन ले रहे होते हैं, और NCERT में दो एग्जाम्पल दे रखे हैं, AgCl लाइट के प्रेजेंस में रिएक्शन करके Ag और Cl2 गैस दे रहा है, AgBr2, Cl2 के प्रेजेंस में जब हीट लाइट उस पर पड़ रही है तो Ag और Br2 गैस दे रहा है। तो ये दोनों जो रिएक्शंस रहती है वो ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में यूज रहती है, NCERT की डायरेक्ट लाइन है। ऐसी ही क्वेश्चंस वो बोर्ड में पूछते हैं ऑब्जेक्टिव के पर्सपेक्टिव से।
और सर वो पेपर कैसे जनरेट करते हैं वे उनको बताना चाहता हूँ कि आप पर्टिकुलर कोई रेफरेंस बुक को लेके पूरे साल तैयारी करते हो समझो, और उसके अंदर अगर गलती से कोई क्वेश्चन का आंसर गलत प्रिंट हुआ बाय चांस, तो वो जो पेपर सेटर होता है ना, वो उसको पता है कि इस साल के एडिशन में ये घपला हुआ है, तो वो एग्जैक्टली वही क्वेश्चन को बोर्ड के पेपर में डालता है।
हाँ बिल्कुल सर, बिल्कुल। हम्म, तो फिर सब गलत। अच्छा ओके,
और उस टाइम पे NCERT में जो लिखा है ना वही राइट दिया जाता है, ना कि वो रेफरेंस बुक में।
हाँ वो तो बिल्कुल सही बात, बिल्कुल सही बात।
इसलिए आपका जो भी प्रिपरेशन है वो NCERT बेस्ड होना चाहिए, नहीं कि कोई रेफरेंस बुक के बेसिस पर।
मतलब वो वैसा ही हो गया सर, मैच में अंपायर ने जो दिया है रिव्यू लेके हम लोग डीआरएस से थर्ड अंपायर जो कॉल देगा, हमारा थर्ड अंपायर NCERT होने वाला है।
हाँ हाँ हाँ, और एन लेकिन NCERT के बेस पर आप करोगे ना तो उसमें काफी सारे रहस्य छुपे हैं, जो आप देखोगे उसको पढ़ोगे तब पता चलेगा।
छुपे बिल्कुल सर, बहुत बिल्कुल एकदम नॉट
क्योंकि ज्यादा चल स्कूलों में क्या हो रहा है सर कि एक टॉपिक लिया, सर को जितना याद था उन्होंने पढ़ा दिया, फिर बच्चे जाके रेफरेंस बुक से तैयारी करना चालू कर दिया।
बिल्कुल
फिर जब कॉर्नर क्वेश्चन कोई पेपर सेटर पूछता है, बोला पेपर हार्ड था, हार्ड नहीं था भाई, तूने पढ़ा नहीं था।
हाँ वो अंदर हाँ अंदर की लाइन ही, अब ये लाइन आपको जब देखने को मिलेगी तो आप खुद शॉक हो जाओगे, अरे यार एक लाइन पे से क्वेश्चन बन सकता है। बिल्कुल ऑब्जेक्टिव का मतलब ही क्या है, एक वर्ड से क्वेश्चन बना सकते हैं, लाइन तो बहुत बड़ी बात हो गई सर।
हाँ हाँ, चलो, what is the formula of a lead sulphate?
ठीक है, ये क्वेश्चन मार्क इधर रहेगा बेटा, ठीक है, थोड़ा बहुत तो बच्चे समझ जाते हैं सर।
Lead sulphate, हाँ
लेड जो फॉर्मूला रहता है वही बचपन का पाप याद आना चाहिए, क्लास नाइन्थ के फॉर्मूला वाले जो भी एनायंस और cations along with their symbol and charges बिल्कुल बिल्कुल पता होना चाहिए। अगर आपको उसको याद रखने की एक टेक्निक करनी है तो मैं जो बच्चों को सजेस्ट करता हूँ, एक पेपर पे अपने दीवार पे चिपका दो एनायंस के लिस्ट और कैटायंस के लिस्ट, रोज नजर पड़ेगी, हमेशा याद रहेगा। लेड जो रहता है उसका साइन रहता है पीबी और उस पर जो चार्ज रहता है प्लस का टू, और अगर मैं सल्फेट की बात कर रहा होता हूँ तो एसओ फोर जिसका चार्ज रहता है माइनस टू, अभी सी का क्रॉस मल्टीप्लाई, इसकी टोपी उसकी जूती, इसकी टोपी उसकी जूती, टोपी जूती टोपी जूती, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, टू टू कॉमन निकल गया तो P B S O four, ठीक है, तो lead sulphate that is P B S O four, done.
फोर इसमें भी छोटा आएगा।
छोटा छोटा वाला
चलो next, oil and fat containing food items kept for the long time due to the which process it becomes stale.
Sir, अभी जैसे आपने लाइन बोली तो देखो ये, ये जो oil and fat containing food items kept for long time, ठीक है, due to which process they become stale. Stale मतलब उनका टेस्ट भी चेंज हो जाता है, उनकी स्मेल भी चेंज हो जाती है। डायरेक्ट NCERT की लाइन, और ये वन मार्क में ही पूछ सकता है और ऐसे ऑब्जेक्टिव भी पूछ सकता है। उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं बेटा, कोरोजन बोलते हैं, रिडक्शन बोलते हैं, हाइड्रोजनेशन बोलते हैं या ऑक्सीडेशन बोलते हैं। तो कौन सा प्रोसेस की वजह से वो स्टेल हो जाता है, तो it is due to the process of oxidation, ठीक है। और रैंसिडिटी वर्ड है, ठीक है, उस प्रोसेस का नाम रैंसिडिटी रहता है। और कारण क्या होता है रैंसिड होने का, जो फैट्स और ऑयल्स होते हैं वो ऑक्सीडाइज हो जाते हैं, जो वो लोग ऑक्सीडाइज हो जाते हैं और प्रोसेस का नाम रहता है रैंसिडिटी,
Okay done. Silver article are kept in open for a long time due to the formation of which substance it become black.
ठीक है। तो जो सिल्वर रहता है वो सल्फर के साथ जो रिएक्ट करता है, एटमॉस्फेयर में जो सल्फर प्रेजेंट रहता है, सिल्वर पे चार्ज प्लस वन रहता है और सल्फर जो रहता है वो सल्फाइड फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, तो ए जी टू एस बना देता है बेटा, that is silver sulphide, that is forming a black colour.
When carbon dioxide gas is pass from a lime water,
हाँ, तो कार्बन डाइऑक्साइड इज पास्ड क्या होगा, मतलब उसने यही बोला, ये भी सर NCERT के डायरेक्टली लाइन दे रखी है।
क्या होगा, ऐसा
कार्बन डाइऑक्साइड की reaction lime water, lime water जो रहता है ना वो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड रहता है, C A O H whole twice रहता है। जब carbon dioxide C A O H whole twice से पास करता है तो कैल्शियम कार्बोनेट बना देता है जो सॉलिड स्टेट में रहता है अलॉन्ग विद वाटर, ठीक है। तो ये जो रहता है वो लाइम वाटर का जो टर्न करता है ना मिल्की कलर हो जाता है, क्योंकि व्हाइट है और वो वाटर के साथ रहता है तो वो मिल्की कलर बन जाता है। तो lime water turns milky, that is B is the right answer.
right Answer. Next है M N O two plus H C L, M N C L two two H two O C L two, give, uh, give the type of reaction.
किस टाइप की रिएक्शन है चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखो सर एम एन है बच्चों, यहाँ ध्यान दो, एम एन है, एम एन के साथ ऑक्सीजन जुड़ा है, जब यहाँ पे गया ऑक्सीजन निकल गया, removal of oxygen that is reduction, ठीक है। सी एल, सी एल के साथ हाइड्रोजन जुड़ा है, बट वो सी एल जब प्रोडक्ट बना है तो उसके साथ हाइड्रोजन निकल गया, तो removal of hydrogen
It's also a
oxidation. हम, हमने देखा था कि अगर या तो आप ये बोल दो कि रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन और addition of oxygen, addition of oxygen, ये दोनों कैटेगरी किसको क्लासिफाई करता है, ऑक्सीडेशन को।
adding of oxygen,
तो Cl का ऑक्सीडेशन हो रहा है, Cl2 बना रहा है। एक ही रिएक्शन में अगर आपको रेड और ऑक्स दोनों मिल रहा है, यानी उस रिएक्शन का नाम रहता है रेड ऑक्स, रेड ऑक्स।
red redox reaction. Okay, तो इसके साथ ही हमारा एमसीक्यू का जो पोर्शन है वो खत्म हो गया है। आपको ऐसे सेशन अगर अच्छे लग रहे हैं तो आप पहले तो वीडियो को लाइक करो। आप लाइक करोगे तो हमारा मोटिवेशन आएगा, हमारे लिए मोटिवेशन वही है, है ना।
बिल्कुल अच्छा लग रहा होगा सर, बहुत मोटिवेशन। लाइक और सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को शेयर करो।
तो लाइक कर दो, चैनल अगर अच्छी लग रही है तो सब्सक्राइब कर लो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा।
बिल्कुल,
ऐसा मत सोचो कि भाई उसका भी मार्क्स आए, आज अच्छा है ना, अपना दोस्त ही तो पास हो रहा है या फिर अपनी सहेली पास हो रही है।
कोई और पास होके आपका दोस्त बने, उससे अच्छा जो दोस्त है वही पास होके आपका दोस्त रहे।
हाँ, क्योंकि मेरी कंपटीशन कभी भी मेरे आसपास के लोगों के साथ नहीं होनी चाहिए, मेरी कंपटीशन कोई दूर बैठे हुए किसी इंसान से होनी चाहिए ताकि हेल्दी कंपटीशन हो ही सके।
बिल्कुल सही, नहीं होता है, नेचुरल बात है, हो सके
क्योंकि अगर आप अकेले पास होके भी अगर इलेवेंथ में चले भी गए तो क्या करोगे, पूरी गैंग के साथ जाओ तो सबको सैर करो अपने दोस्तों, भाई मैं यहाँ से पढ़ रहा हूँ तू भी पढ़, ताकि तू अकेला ना रह जाए।
जाओ, मजा आएगा। बिल्कुल बिल्कुल सर। फिर उसमें सर स्टूडेंट्स का यूजुअली कैसा रहता है, ये क्लास टेंथ नाइन्थ में कैसा रहता है, पफ भी खाना होता है ना तो दोस्त लोग कॉन्ट्री कर रहे होते हैं, एक पफ में भी दो लोगों की कॉन्ट्री होती है, तो उनको पता है नए दोस्त बनेंगे तो कॉन्ट्री करे ना करे।
हाँ, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जैसे, अ, कि जिसको बोला कि मैं मेरे पास जो है ना मैं किसी को नहीं दूंगा, उसे घर से ऐसा सिखाया जाता है।
ना ना, ये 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 गलत बात है, ये गलत बात है।
लेकिन हम एक यूथ चला रहे हैं तो भाई ऐसा करो, दुनिया अलग तरीके से चलती है, है ना।
बिल्कुल, सब सब यूनाइट रहने चाहिए। बिल्कुल सर,
सबको साथ लेके चलोगे तो वही आपको सक्सेसफुल बना देंगे।
वो एकला चलो सर, वो बस <laughs> पढ़ाई में काम नहीं आता, ठीक है ना।
C O two plus twelve H two O, हाँ, क्या आएगा?
हाँ, तो this is a reaction, respiration वाली रिएक्शन रहती है। It forms glucose, that is C six H twelve O six, ठीक है, ग्लूकोज का फॉर्मेशन रह रहा होता है, ठीक है।
Blank is use in a making of cement.
Cement के लिए सर ये भी NCERT की लाइन है, ठीक है, आप जाके देखो ना, अपने एक येलो कलर का बॉक्स रहेगा उसमें लिखे, नहीं नहीं हम हमें जाने की जरूरत नहीं है सर, येलो कलर का बॉक्स रहेगा उसमें डू यू नो होगा, जैसे डू यू नो सॉन्ग भी बहुत फेमस है, पता है ना सर, तो ऐसे डू यू नो वाले बॉक्स में से भी क्वेश्चंस आते हैं, आप चेक करना, पेपर पैटर्न्स आपको देखने को मिलेगा।
जाओ देखने। हाँ,
तो वहाँ पे उसने लाइन लिखी है, सीमेंट के जो यूज़ के लिए हम कंपाउंड यूज करते हैं दैट इज कैल्शियम ऑक्साइड, जिसको हम क्विक लाइम की तरह भी जानते हैं। तो quick lime is used in making cement, okay, direct
NCERT की लाइन में दिया है। डन। नेक्स्ट है, in a redox reaction the substance which is reduce is called.
जिसका रिडक्शन हो रहा है, तो सर दो ही बात होती है स्टूडेंट्स, दो ही बात होती है बेटा, या तो रिडक्शन या तो ऑक्सीडेशन। जिसका रिडक्शन हो रहा है यानी सामने वाले का क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन। अब हम एजेंट्स को जानते हैं, तो मान लो आप किसी ट्रैवल एजेंट के पास गए, आपके बोर्ड्स के एग्जाम बहुत अच्छे गए, आपने सोचा चलो पेरिस घूम के आते हैं, ठीक है, तो पेरिस गए तो ट्रैवल एजेंट आपको बैठा अपने ऑफिस में बैठा के खुद घूमने चला जाएगा।
नहीं,
उसका काम क्या है, आपको घुमाना। तो यानी जिस बंदे का रिडक्शन हो रहा है तो वो सामने वाले को क्या कर रहा होगा, ऑक्सीडाइज।
ऑक्सीडाइज,
तो वो कौन से तरीके के एजेंट की तरह काम कर रहा होगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट।
ऑक्सीडाइजिंग एजेंट।
तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ठीक है। ये बात बहुत,
वो खुद को ऑक्सीडाइज कर रहा है तो वो रिड्यूसिंग एजेंट बनेगा।
हाँ, खुद को रिड्यूस कर रहा है तो
नहीं, खुद को ऑक्सीडाइज कर रहा है तो रिड्यूसिंग एजेंट बनेगा,
सॉरी, खुद को रिड्यूस कर रहा होगा तो वो क्या बनेगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट।
ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बनेगा। नेक्स्ट है, the reaction between the magnesium and oxygen of the air forms.
हाँ, अभी हमने इस रिएक्शन को देखा था, तो दैट इज एमजी जो रहता है वो bright yellow white flame create होता था। एमजी सॉलिड जो रहता था वो O2 के साथ रिएक्शन करके एमजीओ बना रहा है सॉलिड स्टेट में, और ये जो रहता था ये वाइट कलर का ब्राइट ब्राइट फ्लेम, ठीक है, तो एमजीओ मैग्नीशियम ऑक्साइड।
Flame देता है, उसको हम एयर में नहीं रख सकते हैं ना, रखोगे तो फिर वो उसके ऊपर एक कोट बन जाएगा।
हाँ, तो तुरंत वो, वो कोट अच्छी चीज़ है सर।
हाँ, लेकिन आ, आपने देखा होगा आ, जब दिवाली के टाइम पे जो आते हैं ना डायमंड्स, वो डायमंड्स उसी के बनते हैं।
हाँ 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 हाँ,
जैसे हम उसके ऊपर के कोटिंग को थोड़ा जला के अंदर का जलने स्टार्ट हो गया ना, तो व्हाइट फ्लेम से पूरा,
तो एकदम तेजी से जलता है, बिल्कुल सही बोले सर, वाइट ब्राइट फ्लेम।
हाँ वही आता है भाई। मेरे को पटाखे का पूरा नॉलेज है।
खुदा वीडियोस बनाते ही सर इतने सारे हैं।
<laughs> In any chemical reaction blank is a neither produce और not destroy.
हाँ, so Conservation of mass की थ्योरी है ये बेटा। So in any chemical reaction mass can never be produce nor destroyed, तो मास, ठीक है,
Okay, next, find the value of X and Y in the chemical equation.
ठीक है। अब जब मैं बैलेंसिंग की बात करता हूँ तो मेरा पर्सनल खुद टेक्निक होता है, मैं ये मानता हूँ कि आप ऑक्सीजन हाइड्रोजन के अलावा पहले एटम्स को बैलेंस कर दो, और हाइड्रोजन ऑक्सीजन में से किसी एक को भी बैलेंस कर दोगे ना तो अगला अपने आप ही हो जाएगा।
ठीक है, तो देखते हैं ये बात होल्ड करती है कि नहीं करती है। बी बी यहाँ पे दो है, यहाँ पे एक है, नहीं चलेगा। यहाँ पे हमें क्या रखना पड़ेगा, टू रखना पड़ेगा कोफिशिएंट। ठीक है, जो आगे नंबर रहते हैं बैलेंसिंग में हम आगे ही इंट्रोड्यूस कर सकते हैं नंबर को और उनको हम कोफिशिएंट बोलते हैं। ठीक है, अब जैसे ही आपने टू किया ना, एक दिक्कत पैदा हो गई। क्या दिक्कत पैदा हो गई सर? ये टू से बी को नहीं मिलेगा, अंदर वाले ऑक्सीजन को भी मिलेगा, अंदर वाले हाइड्रोजन को भी मिलेगा। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो टोटल ऑक्सीजन के जो काउंट हो जाएंगे वो हो जाएंगे, यहाँ तो OH के साथ टू था ही, तो टू वन जा टू और टू, तो ऑक्सीजन के जो एटम्स प्रेजेंट है टोटल ऑक्सीजन के जो एटम्स प्रेजेंट है वो फोर हो गए। क्या हो गए? फोर। अब जादू देखो, मैंने क्या बोला था, कार्बन देखो, कार्बन यहाँ पे वन है, यहाँ पे भी वन है, मतलब हाइड्रोजन ऑक्सीजन के अलावा मैंने सारे दोनों एटम्स को बैलेंस कर दिया। बी जो टू लगा के मैंने बैलेंस किया और कार्बन बाय डिफॉल्ट बैलेंस था। अब ऑक्सीजन को अगर आप बैलेंस कर दोगे ना तो बाय डिफॉल्ट हाइड्रोजन अपने आप बैलेंस हो जाएगा। चेक करते सर सही बोल रहे कि गलत बोल रहे। कितने ऑक्सीजन है? चार। किस तरफ है? प्रोडक्ट साइड। क्या सी एच फोर में ऑक्सीजन है? नहीं है। तो अब रिएक्टेंट साइड मुझे चार ऑक्सीजन रखने हैं, तो यहाँ एक्स की जगह मैं क्या रख दूंगा? फोर।
दो,
सही है ना, फोर रख दूंगा, फोर हो गया सर।
फोर,
अब देखो फोर एच टू ओ, अब हाइड्रोजन को गिन लेते हैं, फोर टू सा कितने हुए, हाइड्रोजन एटम्स कितने हुए?
एट,
एट हुए। सर मैं श्योर रहूंगा, आंख बंद करके बोल सकता हूँ यहाँ पे भी आठ होंगे प्रोडक्ट साइड। चेक करो, हाइड्रोजन कितने हैं यहाँ से? चार, इधर से चार आए, इधर देखो टू वन जा टू और टू फोर, तो हाइड्रोजन के काउंट कितने हो गए?
चार, four.
Four plus four that is eight. तो ऑक्सीजन हाइड्रोजन में से किसी एक को भी निपटा दिया ना तो अगला अपने आप ही निपट जाएगा।
Done done done.
तो एक इसका आंसर लिख देते सर कि x की वैल्यू को फोर और y is equals to two.
X is equal to four, Y is equal to two.
Balancing बहुत इंपॉर्टेंट होगा, बिल्कुल sir.
वो तो लिख दिया उन्होंने। Chemical reaction in which exchange of the ions take place is called
हाँ, chemical reaction in which exchange of ions, अगर आयंस का एक्सचेंज रह रहा होता है तो उस टाइप की रिएक्शन को मैं डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन बोलता हूँ।
double displacement reaction.
डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन।
Reaction.
कुछ कुछ बुक्स में सर NCERT के अलावा डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन को प्रेसिपिटेशन रिएक्शन भी बोला जाता है, तो आप ये वर्ड पे ध्यान देना।
Okay. Burning of a methane produce.
हाँ, तो कोई भी हाइड्रोकार्बन दैट इज मीथेन, हम चैप्टर फोर में पढ़ेंगे, दैट इज सी एच फोर को ओ टू के प्रेजेंस में जब भी हम बर्न करते हैं तो दो प्रोडक्ट हमेशा बनेंगे और वो फिक्स प्रोडक्ट रहते हैं, that is carbon dioxide and water, carbon dioxide and water. ठीक है, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। आपको इसको बैलेंस करना है तो यहाँ पे टू लगा दो। कुछ कुछ क्वेश्चन आपको ऑटोमेटिकली बैलेंस करने की हैबिट होनी चाहिए। तो आप हाइड्रोजन का काउंट टू टू ज़ा फोर हो गया, फोर हो गया, ऑक्सीजन को बैलेंस करना बाकी है तो यहाँ पे टू है, यहाँ पे कितने हो गए टू, टू टू ज़ा फोर, तो यहाँ पे भी टू आ जाएगा, वन टू वन टू। ठीक है,
Done. Next, chemically rust is.
हाँ, तो रस्ट का फॉर्मूला क्या रहता है chemically, that is F E two O three dot X H two, ये फॉर्मूला रहता है रस्ट का, F E two O three dot X H two O, X H two water of crystallization रहता है जो हम चैप्टर थ्री में देखेंगे।
Next, lead nitrate powered powder is of blank colour.
हाँ, तो लेड नाइट्रेट का जो कलर रहता है वो व्हाइट कलर्ड पाउडर रहता है। कौन से कलर्ड पाउडर रहता है? White coloured powder.
White.
Between Fe and Mg, blank is a more reactive.
अभी हमने देखा रिएक्टिविटी सीरीज की बात। रिएक्टिविटी सीरीज आपको बाय डिफॉल्ट याद होनी ही चाहिए, जो पोटेशियम से चालू हो रही है, सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, ठीक है, एल्यूमिनियम, जिंक, आयरन। तो मैंने क्या बोला, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, जिंक, आयरन, ठीक है। तो मैग्नीशियम तो किससे ज़्यादा रिएक्टिव हुआ, आयरन से था।
Fe से।
तो magnesium is more reactive compare to, मतलब दोनों में से बस इतना ही बोला है, तो मैग्नीशियम इसके रिस्पेक्ट में ज़्यादा रिएक्टिव है।
ZnO plus C, Zn plus CO is reduced.
अब तो बच्चे सब देख के बता देंगे आंसर क्या होगा। निकालो जोड़ो, जिंक के साथ पहले ऑक्सीजन था, बाद में ऑक्सीजन नहीं है, तो कौन रिड्यूस है, कौन रिड्यूस है, ZnO, बस खत्म हो गया sir answer.
नहीं है। ZnO zinc oxide का reduce.
Zinc oxide is getting reduced.
Next, uh, blank the method is useful to convert vegetable oil into uh, vegetable ghee.
Vegetable ghee, so जो प्रोसेस रहता है वेजिटेबल ऑयल को वेजिटेबल घी में कन्वर्ट करने का, that process is known as hydrogenation reaction. Hydrogenation reaction. और हाइड्रोजिनेशन रिएक्शन हमेशा कैटलिस्ट की प्रेजेंस में होता है। कैटलिस्ट का काम क्या रहता है, तो रेट ऑफ रिएक्शन को बढ़ा देना। जैसे आप घर पे पढ़ रहे हो अकेले और घर में आ गए मम्मी, तो थोड़ा पढ़ने का रेट बदल जाएगा। और उस पर नहले पे देला क्या होगा कि घर पे आप पढ़ रहे हो और आपके साथ पापा बैठ गए, तो तो एकदम पढ़ाई का स्पीड एकदम ऑटोमेटिकली बहुत ही ज़्यादा हो जाएगा। तो कैटलिस्ट रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज करते हैं और कैटलिस्ट यूजुअली निकल और प्लेटिनम रहता है, N I P T.
Okay, next है, चलो next है, calcium hydroxide react slowly with the carbon dioxide in the air to form a thin layer of blank on the walls.
ये वाइट वॉशिंग वाले रिएक्शन इसी तरह यूज होती है कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो रहता है C A O H whole twice जो हमने डिस्कस करा था, वो रिएक्शन कर रहा होता है कार्बन डाइऑक्साइड गैस के साथ और कैल्शियम कार्बोनेट फॉर्म कर रहा होता है जो सॉलिड स्टेट में रहता है अलॉन्ग विद वाटर जो बाय प्रोडक्ट रहता है। यही जो रहता है वो ओवर द टाइम सॉलिडिफाई हो जाता है और आपको व्हाइट वॉश का कलर दिखता है, व्हाइट कलर का, ठीक है। तो ये दिस इज द रिएक्शन। तो किसकी लेयर बन रही है, तो layer of calcium carbonate is getting form, C A C O three.
CaCO3. Okay. Next, when the fat and oils are blank, they become a rancid and their smell and taste change.
हाँ ठीक है, तो अभी हमने देखा था एमसीक्यू में भी सेम क्वेश्चन आया था, फैट्स एंड ऑयल्स क्या हो रहे होते हैं बेटा, ऑक्सीडाइज्ड हो रहे हैं। तो due to their oxidation, oxidation क्या होता है, दे बिकम रैंसिड, ठीक है, और उनका टेस्ट और स्मेल दोनों चेंज हो जाते हैं। इस प्रोसेस का नाम होता है रैंसिडिटी बोलते हैं, ठीक है।
Okay, filling the blanks complete हो गए। अभी हम देखेंगे ट्रू फॉल्स।
ट्रू है फॉल्स,
और दुनिया में अगर आपको वो चीज़ समझ में आ गई कि क्या सही है और क्या गलत है, तो आधा लाइफ अपना वै-, आप, वैसे ही अपना तो अच्छा हो गया, है ना।
बस सब सॉर्ट हो गया, अच्छा हो गया, बिल्कुल सही बात बोला।
तो वो आपको आना चाहिए, इसीलिए ट्रू फॉल्स दिए जाते हैं, बड़े होते हैं तब तक, है ना।
<laughs> दूसरी बात यह है सर कि बच्चों की आदत कैसी, एग्जाम में तो मिल जा, मतलब आंसर में तो पता चल जाता है, लाइफ में तो ट्रू फॉल्स पता भी नहीं चलता।
हाँ, लेकिन यहाँ तो सिर्फ सेंटेंस आइडेंटिफाई करनी है।
ठीक
The formula of a sodium sulphite is Na2SO4.
ठीक है, सल्फाइड की बात कर रहे हैं तो सल्फाइड जो आयन रहता है that is S O three minus two होता है। वही मेरी बात वही है कि आपको बचपन का पाप याद आना चाहिए, वो एनायन कैटायन की लिस्ट होनी चाहिए, सही है।
ये स्मॉल है दोनों।
हाँ वो दोनों स्मॉल है, that is N A two S O four. हाँ तो ये N A two S O four है, आप देख सकते हो एस ओ फोर आ रहा है तो वो सल्फाइड तो नहीं कहलाएगा, वो क्या कहलाएगा, सल्फेट, सल्फेट, ठीक है। तो सोडियम सल्फेट का जो फॉर्मूला है वो है N A two S O four जो आपको दिया हुआ है, पर सल्फाइड तो नहीं है, तो आंसर क्या रहेगा बेटा, false. Done.
Okay done. AgBr, uh, Ag plus Br2 uh, reacts are used in a color photography.
बिल्कुल अभी हमने देखा colour one of the reaction रहती है जो black and white colour photography में यूज हो रही होती है, ठीक है।
AgCl and AgBr दोनों।
पर सर दूसरी बात है कलर फोटोग्राफी है, कलर फोटोग्राफी में नहीं यूज हो रही, black and white photography में यूज हो रही है, फोटोग्राफी नहीं कलर, हाँ bromide वाली, ठीक है, गलत है क्योंकि वहां पे कौन सी फोटोग्राफी बोली है, कलर फोटो, तो ये this is a false statement.
Black and white photography, silver chloride and silver bromide, लेकिन ये गलत है, कलर फोटोग्राफी, false state.
देखो ये ध्यान देना, फोटोग्राफी समझ के सर ट्रू है, कलर है कि ब्लैक एंड व्हाइट है वो भी डिसाइड करेगा।
हाँ, Oxygen gas is added to a prevent oxidation of chips.
Chips, तो आपने चिप्स के पैकेट देखे होंगे, उसमें चिप्स तो बहुत कम ही रहता है, गैस ही ज़्यादा रहती है।
Oxygen, oxygen थोड़ी डालते हैं,
तो नहीं, ऑक्सीजन गैस नहीं रहती है सर, उसमें नाइट्रोजन गैस रहती है, ये भी NCERT के डायरेक्ट लाइन है, ठीक है। तो this is a false statement. और जो इसका ट्रू स्टेटमेंट रहेगा मतलब तो एन टू गैस प्रेजेंट रहती है फॉर the, हाँ नाइट्रोजन गैस।
N2 gas. Okay.
फिर सर वो एन टू गैस रिएक्ट नहीं करती।
By heating crystal of a ferrous sulfate, uh, its color change.
बिल्कुल, जब भी मैं iron sulphate dot seven H two O को हीट करूंगा तो वो F E S O four और सेवन एच टू ओ को बाहर कर देगा। जैसे ही वाटर बाहर हुआ तो जो कंपाउंड रहता है वो कलरलेस हो जाता है। जो कलर होता है ना वो वाटर के जुड़ने के साथ रहता है, तो आप जैसे ही वाटर को बाहर कर दोगे, वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन को बाहर कर दोगे तो कलरलेस हो जाएगा, तो उसका कलर चेंज होता है। That means it is a true statement.
True. True. CaCO3 solution is used to whitewash the wall.
नहीं, C A C O three solution is not use to white wash the wall, ठीक है। जो वाइट वॉशिंग के लिए जो हम यूज कर रहे होते हैं वो कौन होता है, C A O H whole twice.
Twice. Calcium hydroxide.
हाँ
चलो. Uh, the chemical react, ये सेंटेंस क्या आएगा? फॉल्स.
फॉल्स, हाँ स्टेटमेंट जो रहेगा फॉल्स बताना है हमें।
हमें तो ट्रू फॉल्स बताना। Next, the chemical reaction in which exchange of ions occurs between the reactants is called the precipitation reaction.
हाँ प्रेसिपिटेशन रिएक्शन तो हमने देख, देख, डिस्कस करा था। एक्सचेंज ऑफ आयंस वाली जो रिएक्शन रहती है उसको दूसरा नाम रहता है डबल डिस्प्लेसमेंट। मतलब नहीं, हम NCERT के हिसाब से उसे डबल डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं, बट कुछ कुछ बुक्स में उस सेम रिएक्शन को हम लोग किस नाम से जानते हैं, precipitation reaction. So this is a true statement. Sir कौन सी रिएक्शन की बात कर रहे हो आप, तो आपको याद होना चाहिए N A two S O four sodium sulphate जो है वो बैरियम क्लोराइड के साथ रिएक्शन करके आपका NaCl और बैरियम सल्फेट बनाता है। डबल डिस्प्लेसमेंट की one and only one reaction दे रखी है, जिसमें बैरियम सल्फेट जो रहता है वो वाइट प्रेसिपिटेट में रहता है, बाकी सारे के सारे एक्वा स्टेट में रहता है। बैलेंसिंग आप खुद देख लेना, ठीक है। ये टू लगा दिया तो बैलेंसिंग भी हो गई, मैंने ही देख लिया।
चलो, rusting of iron can be considered a serious problem.
बिल्कुल सीरियस, एकदम सीरियस प्रॉब्लम है सर। बहुत बड़े बड़े जो हैवी ऑब्जेक्ट्स रहते हैं जो आयरन से बने रहते हैं, अगर वो ओवर द टाइम रस्ट हो रहे होते हैं तो उनकी स्ट्रेंथ कम रहती है, कम हो जाती है। तो this is a very serious problem, तो this is a true statement.
और उसकी वजह से जो बड़े-बड़े जहाज होते हैं ना, उसके नीचे जिंक के प्लेट्स लगाते हैं ताकि वो उसका रस्ट ना लगे।
Plates लगा देते हैं, बिल्कुल सर। बहुत सारी चीज़ें रहते हैं प्रिवेंशन के लिए, हम लोग बहुत कुछ करते हैं, कलर कर देते हैं, गैल्वनाइजेशन कर देते हैं, बहुत सारे प्रोसेसेस रहते हैं।
इक्वेशन दिया है is an example of displacement reaction.
ठीक है, रिएक्टिविटी सीरीज है, लेड है कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव है क्योंकि लेड हाइड्रोजन के ऊपर रहता है।
Lead ने कॉपर का स्पेस ले लिया।
हाँ ठीक है, तो लेड ने कॉपर की जगह ले ली है तो डिस्प्लेसमेंट हो गया, तो this is an displacement reaction, तो this is a true statement. Okay,
Okay, next, zinc plus sulphuric sulphuric acid, zinc sulphide plus hydrogen,
give sulphide, हमने ये इसको एमसीक्यू के फॉर्मेट में देखा था, तो जिंक सल्फाइड तो फॉर्म नहीं रह रहा होता है, वहां पे क्या बनता है, जिंक सल्फेट फॉर्म होता है, that is Z N S O four.
it's not that.
Zinc sulphide मतलब जेड एन एस होता है, वो नहीं बनता है, जिंक सल्फाइड नहीं फॉर्म हो रहा होता है, जिंक सल्फेट बन रहा होता है, तो this is a false statement.
In a chemical equation along with the chemical formula of either reactant or a product, their physical states are also indicated.
बिल्कुल, Chemical reaction और केमिकल इक्वेशन में यही एक छोटा सा विंडो का डिफरेंस है। Chemical reaction में प्रोडक्ट रिएक्टेंट एरो के साथ तो दिखाते ही, केमिकल इक्वेशन में और रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के स्टेट्स भी मेंशन किए जाते हैं, ठीक है। तो this is a very true statement, मतलब ये एकदम सही बात है सर कि आपको उनके स्टेट्स मेंशन करने पड़ेंगे।
नेक्स्ट, तो इसके साथ ही हमारे जो ट्रू फॉल्स है वो खत्म हो गए।
खत्म हो
तो अभी हम जो करने वाले हैं वो है वेरी शॉर्ट आंसर, मतलब आपको या वन वर्ड में देना है या तो वन लाइन में देना है ना।
वन मार्क वाले लाइन में देना, बिल्कुल
शुरू करते हैं sir. On the basis of which observation can it be determined that whether the chemical reaction have taken place or not in any substances?
बहुत अच्छा क्वेश्चन है सर। एक बहुत फेमस कंपनी है इंडिया की सर, टीसीएस, ठीक है, आईटी में बहुत ज़्यादा वो रहती है, तो हाँ, पर यहाँ पे टी सी और एस का थोड़ा अलग मतलब रहता है।
Hmm. Tata Consultancy Services.
T stands for temperature, C stands for colour और एस स्टैंड्स फॉर स्टेट। तो टीसीएस से आप याद रख सकते हो, अगर चेंज इन टेम्परेचर हो रहा है, चेंज इन टेम्परेचर हो रहा है, या हम बोल सकते हैं क्या चेंज इन कलर हो रहा है, या हम बोल सकते हैं क्या चेंज इन स्टेट हो रहा है, तो एक Chemical reaction हो रही है।
Temperature.
एक और बोनस का मैं ऐड कर देता हूँ, अगर कोई गैस भी इवॉल्व हो रही है, इवोल्यूशन ऑफ गैस, तो भी हम बोल सकते हैं कि एक chemical reaction is taking place.
Place.
तो ये चार बातों के लिए रहती है। तो आप पहले टीसीएस के फॉर्म में तो याद रख ही लेना चाहिए, टेम्परेचर, कलर और स्टेट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
और translate the following statement into the chemical equation and then balance.
Chemical equation बोला है तो हमें स्टेट्स को मेंशन करना पड़ेगा। हम जो प्रैक्टिस करेंगे वही प्रैक्टिस आपको सेम एज इट इज करना है। H2 लिख के छोड़ नहीं देना है, H2 गैस है लिखना पड़ेगा।
थोड़ा बड़ा लिखो सर।
ओके सर, H2 लिख के छोड़ नहीं देना है, H2 के लिए गैस लिखना पड़ेगा, N2 लिख के छोड़ नहीं देना है, उसका स्टेट लिखना पड़ेगा, और वो क्या बना रहा है, अमोनिया, दैट इज NH3, उसके लिए भी गैस लिखना पड़ेगा।
हाँ
स्टेट्स लिखना बहुत जरूरी है, मार्क्स कट सकते हैं, सब्जेक्टिव होगा तो। ठीक है, अब बैलेंसिंग करनी है, दो नाइट्रोजन है, यहाँ टू लग गया, हाइड्रोजन का काउंट कितना हो गया, टू थ्री ज़ा सिक्स, तो यहाँ क्या लग गया, थ्री। ठीक है, तो reaction आपके लिए बैलेंस।
डन डन डन। तो चार स्टेट होते हैं ना, सॉलिड, लिक्विड, गैस और एक्वस।
हाँ, गैस और एक्वस स्टेट रहता है, प्लाज्मा मतलब ठीक है सर, हाँ एक्वस भी रह सकता है, लिखना पड़ता है, हाँ नीचे के रिस्पेक्ट में लिखना पड़ता है, सही बोले सर
लिखना पड़ता है ना वो भी। ओके अच्छा, सेम क्वेश्चन है सर, barium chloride reaction
बिल्कुल। तो barium chloride reacts with aluminium sulphate, तो बैरियम क्लोराइड मतलब बी ए, बैरियम का सिंबल होता है बी ए। अब देखते हो उसका फॉर्मूला क्या से बनता है, बचपन का पाप, B A plus two, chloride मतलब C L minus one, cross multiply करें B A C L two, जो कौन से स्टेट में रहेगा, एक्वस। reaction किसके साथ करवाइए, एल्यूमिनियम सल्फेट। एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम पे प्लस थ्री का चार्ज होता है, सल्फेट पे माइनस टू का क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया बेटा, A L two S O four whole thrice हो गया। ये भी कौन से स्टेट में रहा, एक्वस। प्रोडक्ट क्या बन रहा है वो देखो, ऐसे बनाते रहो, ये आपकी प्रैक्टिस का पार्ट रहना चाहिए। एल्यूमिनियम क्लोराइड, एल्यूमिनियम वही एल्यूमिनियम प्लस थ्री पे सी एल पे माइनस वन क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, A L C L three जो कौन से स्टेट में रहेगा, एक्वस। और लास्ट जो बैरियम सल्फेट है, याद रखना बैरियम सल्फेट हमेशा व्हाइट प्रेसिपिटेट रहता है, वो NCERT की अभी reaction लिखी थी सोडियम सल्फेट और बैरियम क्लोराइड वाली, उसी के थ्रू याद रखना barium sulphate always is a white precipitate. Barium पे प्लस टू का चार्ज और एसओ फोर पे माइनस टू का चार्ज, क्रॉस मल्टीप्लाई करा तो बी ए एस ओ फोर और सॉलिड स्टेट में रहेगा। डन।
डन. ये सब NCERT का ही है। Balance the following chemical equation.
Balancing करनी है, सारे एटम्स हाइड्रोजन ऑक्सीजन के अलावा पहले बैलेंस कर दो, ना ना दो, दो ना नो, सही है, तो यहाँ पे लगा दो दो, हो गई बात खत्म। अब देखो SO4 पूरा SO4 ग्रुप एक है, यहाँ पे पूरा SO4 एक ग्रुप है, हाँ सोडियम दो दो हो गए।
सोडियम दो,
अब मैं हाइड्रोजन को पकड़ लेता हूँ तो ऑक्सीजन अपने आप निपट जाएगा सर। हाइड्रोजन को अगर हम देखेंगे तो यहाँ कितने, दो, और यहाँ पे भी तो पड़े हुए हैं ना दो, तो रिएक्टेंट साइड जो हाइड्रोजन का काउंट है वो टू प्लस टू कितना हो गया, फोर, और प्रोडक्ट साइड अगर आप देखोगे तो हाइड्रोजन सिर्फ दो है, तो आगे क्या लग जाएगा, टू।
दो, हाँ चार, दो,
तो देखो अपने आप ऑक्सीजन भी बैलेंस हो गया। कैसे हुआ सर? या ऑक्सीजन SO4 को पूरा एक यूनिट मानो, उसके ऑक्सीजन को मत देखो, वो अलग है, वो SO4 के साथ ही रहेगा। तो आप ध्यान से देखो तो दो ऑक्सीजन और यहाँ पे भी कितने ऑक्सीजन हो गए, दो, बैलेंस हो गया।
दो, डन डन डन। चलो balance the following chemical equation.
same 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 कहानी, यहाँ तो और भी सबसे सिंपल दिख ही रहा है। SO4 एक है, SO4 एक है, बैरियम एक है, बैरियम एक है, दो क्लोरीन दो हाइड्रोजन, एक क्लोरीन एक हाइड्रोजन, तो आगे क्या लग गया, टू, हो गई बैलेंस।
Next, write the balance chemical equation for the following reaction.
अभी हम इतनी बार इसको लिखते आ रहे हैं, वो White washing, white washing, white washing. तो calcium hydroxide C A O H whole twice, slaked lime की तरह हम जानते हैं।
Calcium hydroxide.
किसके साथ रिएक्शन कर रहा है? कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस रहता है, इसको आप स्टेट भी लिख सकते हो एक्वा स्टेट। और कैल्शियम कार्बोनेट मतलब सी एस सी ओ थ्री जो सॉलिड स्टेट में रहता है। वाटर का कोई स्टेट नहीं, वो लिक्विड स्टेट में एग्जिस्ट करता है, ठीक है। अब क्या हमें बैलेंस करना है? बिल्कुल बैलेंस करना है। लिखा write the balance chemical equation. तो बैलेंसिंग करने के लिए मैंने कार्बन, पहले कार्बन को देख लेते हैं। तो कार्बन यहाँ वन है सर, यहाँ पे भी कार्बन कितना है? वन है। कैल्शियम यहाँ पे भी वन है, कैल्शियम यहाँ पे भी वन है, सही है। अब जो भी गेम है हाइड्रोजन ऑक्सीजन को सेटल आउट करना है, तो आप ध्यान से देखो यहाँ पे जो हाइड्रोजन है वहाँ काउंट टू है, तो यहाँ पे भी हाइड्रोजन का काउंट टू है। ऑक्सीजन टोटल कितने हैं सर? टू और टू फोर, यहाँ पे वन और थ्री फोर, तो reaction is already balanced,
Done. White balance, write a <laughs> balance chemical equation for the following reaction.
ठीक है।
Aluminium,
एल्यूमिनियम की रिएक्शन करनी है मेरे को सर कॉपर क्लोराइड के साथ, that is C you, copper पे प्लस टू चार्ज रहता है, क्लोराइड पे माइनस वन रहता है, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो सी यू सी एल टू रहता है, एक्वा स्टेट में रहती है।
copper, वो सॉलिड
हाँ, एल्यूमिनियम जो रहता है वो सॉलिड स्टेट में रहता है, और जो रिएक्शन रहती है एल्यूमिनियम जो है वो ज़्यादा रिएक्टिव है कंपेयर टू कॉपर, तो डिस्प्लेसमेंट होगा, तो कॉपर को बाहर करेगा और एल्यूमिनियम के साथ खुद जाके जुड़ जाए, सॉरी क्लोरीन के साथ खुद जाके जुड़ जाएगा। तो एल्यूमिनियम पे प्लस थ्री चार्ज और सी एल पे माइनस वन चार्ज, तो आप जब मल्टीप्लाई करोगे तो A L C L three, और ये कौन से स्टेट में आएगा? एक्वस, और बाहर जो होगा कॉपर निकल जाएगा जो सॉलिड स्टेट में रहेगा, ठीक है। बैलेंस भी करना है सर, तो बैलेंस नहीं, बैलेंसिंग करनी पड़ेगी।
हो गया ना? हाँ।
यहाँ पे क्लोरीन, अ, तीन है, यहाँ दो है, तो जब दो और तीन का कॉम्बिनेशन रहता है ना तो उसे एलसीएम से सेटल कर दो। टू थ्री का एलसीएम कितना होता है? सिक्स, तो जहाँ पे थ्री है वहां पे आप मल्टीप्लाई कर दो टू, और जहाँ टू है वहां मल्टीप्लाई कर दो थ्री। तो आप देखो एल्यूमिनियम दो हो गए तो इधर आ गया दो, और कॉपर तीन हो गए तो इधर आ गया थ्री, तो टू थ्री टू थ्री हो गया
A shiny brown colored element X on the heating in the air becomes a black in color.
black colour,
Name the element X and the black color compound form.
ठीक है। तो जो, अ, ये रेडॉक्स का पार्ट है सर, ये भी NCERT की डायरेक्ट लाइन ही है कि कॉपर जो रहता है वो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जब हीट किया जाता है ना तो वो एक ब्लैक कलर का कॉपर ऑक्साइड बना देता है। तो जो ब्लैक कलर का कंपाउंड है, this is the black colour compound, this is known as copper oxide. और कौन से एलिमेंट को हीट करने पे आया है? तो कॉपर को हीट करने को आया है। तो उसने क्या बोला है? नेम द एलिमेंट एक्स, तो this is our element X, और जो ब्लैक कलर का कलर्ड कंपाउंड बना रहा है उसका नाम क्या रहता है? कॉपर, कॉपर ऑक्साइड, ठीक है, सी यू ओ।
चलो। Uh, explain the following terms with the one example. Corrosion.
Corrosion, corrosion का सिंपल सा डेफिनेशन रहता है sir, when metals, when metals react with, react with surrounding elements, surrounding elements such as, such as moisture, moisture, acid, etc., they are, they are said to corrode, said to corrode.
Corrode.
और इसी प्रोसेस का नाम होता है कोरोजन।
Corrosion.
जैसे एग्जाम्पल अगर वो बोलेगा तो हम लिखेंगे rusting of iron, rusting of iron F E, ठीक है। रेडिश ब्राउन कलर का आयरन जब हो जाता है तो that is known as rusting of iron.
Explain the following terms with the example.
हाँ, रैंसिडिटी।
Rancidity.
तो रैंसिडिटी का एग्जाम्पल एकदम, अ, पहले तो हम उसको डिफाइन करते हैं। Fats and oils, fats and oils when oxidized, when oxidized their smell and taste, smell and taste changes, changes, ठीक है। Such process is known as, process is known as rancidity, ठीक है। बहुत सिंपल सा एग्जांपल है, आप कोई भी ऑब्जेक्ट को बाहर खुला छोड़ दो, दैट पोटैटो चिप्स को बाहर रख देते ऐसे ही खुले, तो नाइट्रोजन गैस उसको प्रिवेंट कर रहा था रैंसिड होने से, बट जैसे ही आपने छोड़ दिया तो उसका टेस्ट भी चेंज हो जाता है और स्मेल भी चेंज हो जाती है, ठीक है। तो this is the, uh, definition of rancidity
Next, identify the substance that are oxidized and the substance that are reduced in the following reactions.
in the following reaction. Simple सी बात है, आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर हम सोडियम को देखें तो सोडियम के साथ कोई नहीं जुड़ा है। अगर आप प्रोडक्ट में देखेंगे तो सोडियम के साथ ऑक्सीजन आके जुड़ गया है, तो यानी सोडियम का क्या हो रहा है, तो sodium is getting, is getting oxidized, is getting oxidized, done.
Next, identify the substance that are oxidized and the substance that are reduced in the following reactions.
तो यह डबल रिएक्शन से यहाँ पे हम ऑब्जर्व कर सकते हैं। कॉपर ऑक्साइड जो है वो प्रोडक्ट फॉर्म कॉपर कर रहा है, दैट इज उसमें से ऑक्सीजन रिमूव हो रहा है, तो removal of oxygen is known as reduction. तो रिडक्शन किसका हो रहा है, तो हम बोलेंगे कॉपर ऑक्साइड का। आप वहीं पे हाइड्रोजन को देखोगे तो हाइड्रोजन के साथ पहले कोई नहीं जुड़ा था, बट ऑक्सीजन आके जुड़ गया है, तो that means it is getting oxidise. तो ऑक्सीडाइज मतलब उसका किसका ऑक्सीडेशन हो रहा है, एच टू का। तो रिडक्शन जो हो रहा है वो कॉपर ऑक्साइड का हो रहा है और ऑक्सीडेशन जो है वो हाइड्रोजन का हो रहा है। तो this is the answer.
Why does the color of a copper sulfate solution change when the iron nail is dipped in it?
काफ़ी अच्छा एक्सपेरिमेंट है, आई होप आपके स्कूल में इसको रिप्रेजेंट किया होगा। तो जो कॉपर सल्फेट रहता है वो एक्चुअली ब्लू कलर का सॉल्यूशन रहता है एक्वा स्टेट में, और जो आयरन रहता है यूजुअली ग्रे कलर का सॉलिड रहता है। जैसे ही आप उसको डिप करते हो, उसको कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन में आप इंसर्ट करते हो, तो B iron being more reactive than copper, वो उसको उसके सॉल्ट में से डिस्प्लेस करके आयरन सल्फेट बना देता है, that is F E S O four, जो ग्रीन कलर का होता है। Slow and steady colour change हो रहा होता है, बट कलर चेंज होकर थोड़ा लाइटिश ग्रीन बन रहा होता है जो एक्वा स्टेट में रहता है, और कॉपर आपका सॉलिड स्टेट में बाहर निकल जाता है। So this is because of displacement reaction.
Uh, why should a magnesium ribbon be clean before burning in air?
तो मैग्नीशियम रिबन जो है वो ऑक्सीजन के साथ कॉन्स्टेंटली अगर, अ, कांटेक्ट में रहती है तो मैग्नीशियम ऑक्साइड की लेयर बना देते हैं, और मैग्नीशियम ऑक्साइड जो रहता है वो बर्न होने में प्रोसेस नहीं कर रहा होता है, ठीक। तो उसको बर्न करने से पहले, रिबन को बर्न करने से पहले आपको उस ऑक्साइड की लेयर को रिमूव करना पड़ता है ताकि तो प्रोसेस ऑफ बर्निंग हो सके, ठीक है। तो हम सिंपली यही लिखेंगे, because, because the layer of M G O should be, should be removed before burning, before burning, ठीक है, ओके।
Burn. Done. Next है write a balanced chemical equation uh, with the state symbols for the following reaction.
hmm, following तो स्टेट और सिंबल के साथ देना है।
State symbol के
बैरियम क्लोराइड है तो बैरियम मतलब बी ए, बी ए पे प्लस टू चार्ज है, सी एल पे माइनस वन चार्ज है। जब आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहे हो तो B A C L two बन रहा है जो एक्वा स्टेट में। इसकी रिएक्शन किसके साथ करवाई गई है, सोडियम सल्फेट। तो सोडियम सल्फेट मतलब एन ए प्लस वन और एस ओ फोर पे क्या चार्ज रहता है, minus two, that is N A two S O four. N A two S O four जो बन रहा है वो भी एक्वा स्टेट में रहेगा। और प्रोडक्ट क्या फॉर्म हो रहा है, तो इनसॉल्युबल बैरियम सल्फेट। देखो इनसॉल्युबल बैरियम सल्फेट मतलब अल्टीमेटली वो हमारे लिए बी एस ओ फोर बोल रहा है जो सॉलिड स्टेट में रहता है। और दूसरा जो प्रोडक्ट रहता है वो सोडियम क्लोराइड है, that is N A C L, N A C L, ठीक है।
here.
जैसे ही आपने सोडियम के आगे टू लगाया तो रिएक्शन क्या हो गई, बैलेंस्ड हो गई, डन।
नेक्स्ट अभी देखते हैं मैच द कॉलम.
इसमें, इसमें एक छोटा सा ये ऐड कर देते हैं सर, एन ए सी एल भी कौन से स्टेट में रहता है, एक्वा स्टेट, ठीक है।
Okay done.
हाँ
अभी ये मैच द कॉलम है ना, सही से जोड़ी बनाना है,
लास्ट, वो तो ये लोग एक्सपर्ट ही है सर जोड़ी बनाने में,
है ना, लेकिन वो लॉन्ग टर्म वाली होनी चाहिए।
हाँ लॉन्ग टर्म वाली होनी चाहिए।
चलो फर्स्ट है decomposition of a ferrous sulphate,
तो डीकम्पोजिशन का मतलब तोड़ना, तोड़ना है तो बाहर से एनर्जी लानी पड़ेगी, और बाहर से एनर्जी अगर आप सप्लाई कर रहे हो रिएक्शन को तो वो टाइप की रिएक्शन क्या कहलाती है, एंडोथर्मिक, ठीक है।
endothermic,
हीट देनी पड़ रही है यानी एंडो, हीट निकल रही है, रिलीज हो रही है तो एक्सो। तो dilution of sulphuric acid, not only sulphuric acid, किसी भी एसिड को डाइल्यूट करने का जो प्रोसेस रहता है, एडिशन ऑफ वाटर ताकि उसका कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाए, उस प्रोसेस को, उस टाइप की रिएक्शन जो रहती है वो एक्सोथर्मिक रहती है, हाईली एक्सोथर्मिक रहती है, ठीक है।
dilution of sulphuric. चलो मेटल
हाँ, और colour of the rust due to corrosion, ठीक है।
दिया है, सिल्वर एंड कॉपर दो दिए।
तो अगर मैं सिल्वर की बात करूंगा तो सिल्वर जो रहता है वो सिल्वर सल्फाइड बना रहा होता है, दैट इज हमने देखा था A G two जो कौन से कलर का रहता है, ब्लैक कलर का रहता है, ठीक है। और अगर मैं कॉपर की बात करूंगा तो कॉपर जो है वो एटमॉस्फेयर के कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्शन करके कैल्श कॉपर कार्बोनेट फॉर्म करता है, और कॉपर कार्बोनेट का जो कलर रहता है बेटा वो ग्रीन कलर का रहता है।
ब्राउन आएगा आयरन के लिए।
हाँ, ब्राउन कलर रहता है आयरन के लिए, ठीक है, रेडिश ब्राउन टाइप।
तो इसके साथ ही हमारे ये जो ऑब्जेक्टिव्स वगैरह थे वो खत्म हो गए। आपको क्या करना है, आपकी स्कूल का एग्जाम हो, टेस्ट हो या फिर बोर्ड एग्जाम हो, उसके लिए आप रिवीजन के तौर पर ये सेशन को यूज कर सकते हैं।
बिल्कुल सर, कभी भी,
आप बाद में अगर देख रहे हो, यहाँ पे आई बटन पे या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको टाइम स्टैम्प भी मिल जाएंगे। आपको कभी भी कैसे भी रिवीजन करना हो, किसी भी चैप्टर का करना हो तो आप कर सकते हैं। और कौन आ, कौन से सब्जेक्ट के आपको ऐसा लेक्चर चाहिए वो भी नीचे कमेंट में बताना।
बिल्कुल सर,
पार्ट टू आएगा, उसके अंदर हम two marks, three marks and four marks के क्वेश्चन लेंगे, थियोरेटिकल क्वेश्चन जो डिटेल में सर हमको एक्सप्लेन करेंगे।
बिल्कुल सर,
तो ऐसे ही नेक्स्ट टाइम हम और चैप्टर के साथ मिलेंगे, लेकिन आपको इसको शेयर करना है, मैंने बताया भाई।
ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स तक शेयर करिए, अपने तक नॉलेज नहीं रखना है। और सर ने ये बात बोला कि आपके छोटे पार्ट है एग्जाम हो या हाफ ईयर एग्जाम हो या बोर्ड से पहले, वो तो करना ही है। आप इसको कॉन्स्टेंटली रिवीजन टूल भी रख सकते
और हम सर कभी भी ये सब जो चीज कर रहे हैं ना, उसका कोई मार्केटिंग नहीं करते, तो आपको ही बताना पड़ेगा स्टूडेंट्स को, है ना, ताकि कोई और जगह पे जाके वो कोर्स वगैरह परचेस ना करे।
हैं, जरूरत ही नहीं है सर, बच्चे ही है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल सर, ना करें, एकदम
ये फ्री में मिल रहा है Diwalipura Youth पे और विदाउट एनी एडवर्टाइजमेंट, है ना। तो आप बिंदास इसको यूज कर सकते हो और अपनी स्टडी को थोड़ा बूस्टअप ले सकते हो।
हंड्रेड एंड टेन परसेंट
ये क्या काम करेगा, जैसे वो आपने आगे बताया ना कि भाई कुछ अंदर डाला और पिडेडियम डाला, निकल डाला और प्रोसेस एकदम फास्ट हो गई।
एकदम फास्ट हो गए कैटलिस्ट,
बस वही वही काम हम करते हैं, है ना।
एग्जैक्टली।
आप तैयारी तो कर रहे हो, स्कूल में भी पढ़ रहे हो, कोचिंग में भी पढ़ रहे हो, लेकिन ये जो वीडियोस है ना वो आपकी तैयारी को थोड़ा बूस्टर दे देंगे, है ना।
हम्म। रिवीजन बूस्टर्स रहेंगे आपके लिए हमेशा।
हाँ, तो वह वह
आप कभी भी ओपन, सर एक बार देखा नहीं, सौ बार देखा, हाँ ये होना चाहिए।
और इस बार तो उनके लिए लाइव में बाबा जोड़ू भी आने वाला है।
बिल्कुल सर, और क्या ही चाहिए English Medium के बच्चों के लिए सर।
हाँ, तो वैसे भी नेक्स्ट टाइम मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।
Thank you.